नमस्कार, मैं हूं शिवांगी, आप सबों का स्वागत है Bihari Media में। आज है 6 अगस्त 2023, तो चलिए जानते हैं 15 बड़ी खबरों को विस्तार से। पहली खबर है, बनारस की तरह चमकेंगे भागलपुर में गंगा घाट, होगी सब सुविधाएं। देखिए, अगले कुछ दिनों में बिहार के भागलपुर में गंगा घाट बनारस की तरह पर्यटकों को लुभाएंगे। इसके लिए स्मार्ट सिटी योजना से रिवर फ्रंट डेवलपमेंट का काम तेजी से कराया जा रहा है। बूढ़ानाथ घाट पर 80 प्रतिशत से ज्यादा काम हो चुका है। यहाँ प्राचीन बाबा वृद्धेश्वर नाथ मंदिर भी है और यहाँ पहले से पर्यटक आते रहे हैं। अब गंगा घाट विकसित हो जाने से पर्यटकों की संख्या और बढ़ेगी। इसी तरह बरारी में भी कई सुविधाएं के साथ रिवर फ्रंट डेवलपमेंट का काम हो रहा है। यहाँ public plaza, food kiosk, jogging track, meditation centre आदि की भी सुविधाएं होगी। भागलपुर में गिरे अगुवानी पुल को अपने खर्च पर बनवाएगी एसपी सिंगला, एचसी में जवाब। बिहार के भागलपुर में सुल्तानगंज अगुवानी घाट पर 1710 करोड़ रुपए की लागत से बने 3.16 किलोमीटर फोरलेन पुल के गिरे हुए हिस्से को निर्माण का कंपनी एसपी सिंगला अपने खर्च पर बनवाएगी। शुक्रवार को इस बात की जानकारी एसपी सिंगला कंपनी की ओर से पटना हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश न्यायमूर्ति के विनोद चंद्रन और न्यायमूर्ति पार्थ सारथी की खंडपीठ को दी गई। हाईकोर्ट ने कहा कि पुल का एक बड़ा हिस्सा गिर जाने को लेकर कई केयर केस दायर है। सभी केस पर एक साथ सुनवाई की जाएगी। राज्य सरकार की ओर से महाधिवक्ता पीके शाही ने कोर्ट को बताया कि निर्माणाधीन पुल का हिस्सा गिर जाने के बाद अपर मुख्य सचिव के साथ हुए बैठक में कंपनी ने अपने खर्च पर टूटे हुए हिस्से को बनवाने के लिए तैयार होने की बात कही है। अगली खबर है, पटना के आईजीआईएमएस अस्पताल की बड़ी पहल, अब मोबाइल पर मिलेगी इलाज से जुड़ी सभी जानकारियां। इंदिरा गांधी आयुर्विज्ञान संस्थान में इलाज कराने वाले मरीजों से संबंधित जानकारी अपने परिजन मोबाइल के माध्यम से भी प्राप्त कर सकेंगे। इसके लिए जल्द ही एक नया मोबाइल ऐप विकसित होगा। उस ऐप पर मरीजों की बीमारी, इलाज करने वाले डॉक्टर, जांच व उसकी रिपोर्ट, दवाइयां और उसके असर के बारे में भी जानकारी मिलेगी। ये जानकारी न सिर्फ उनके परिजन बल्कि देश भर के अन्य अस्पतालों के चिकित्सक भी चाहे तो देख सकेंगे। अगले एक से डेढ़ माह से यह काम शुरू हो जाएगा। भारत सरकार की योजना नेशनल डिजिटल हेल्थ मिशन के तहत ऐसा किया जा रहा है। इसका फायदा न सिर्फ मरीजों को सटीक इलाज के रूप में मिलेगा बल्कि राज्य व देश भर के अन्य अस्पतालों के चिकित्सकों व विशेषज्ञों को भी मिलेगा। बिहार के सात जिलों में आज भारी बारिश की चेतावनी, वज्रपात का भी अलर्ट।
बिहार में मानसून संबंधित गतिविधियों में बढ़ोतरी हुई है। मौसम विज्ञान केंद्र पटना के अनुसार रविवार प्रदेश के सात जिलों के पूर्वी चंपारण, पश्चिम चंपारण, सीतामढ़ी, गोपालगंज, मधुबनी, सुपौल व अररिया जिले में भारी बारिश की चेतावनी है। वहीं पटना समेत प्रदेश के सत्रह जिलों में वज्रपात व मेघ गर्जन के साथ हल्की वर्षा का पूर्वानुमान है। मौसमविदों के मुताबिक 6 अगस्त के बाद मानसून का प्रभाव उत्तर बिहार के जिले में दिखेगा। रविवार को किशनगंज, अररिया व सुपौल में बहुत भारी वर्षा की चेतावनी व मधुबनी, पश्चिम चंपारण, पूर्वी चंपारण, मुजफ्फरपुर, गोपालगंज में भारी वर्षा की संभावना है। प्रदेश के अधिसंख्य जिलों में मेघ गर्जन व वज्रपात का अलर्ट है। मौसम विभाग के अनुसार मानसून द्रोणी रेखा अमृतसर, करनाल, दिल्ली, हमीरपुर, मध्य प्रदेश, रांची होते हुए उत्तर पूर्व बंगाल की खाड़ी की ओर गुजर रही है। बिहार में पंचायती राज पदाधिकारी देखेंगे पीएम आवास योजना का काम। प्रधानमंत्री आवास योजना की निगरानी, क्रियान्वयन और निरीक्षण का काम कालांतर के में प्रखंड विकास पदाधिकारियों के बजाय प्रखंड पंचायत राज्य पदाधिकारी कर सकते हैं। पंचायती राज विभाग ने आवास योजनाओं की देखरेख का काम ग्रामीण विकास विभाग से स्थानांतरित करने को कहा है। ग्रामीण विकास विभाग ने इस संबंध में आवश्यक कार्रवाई के लिए सभी जिलों के डीएम और डीडीसी को पत्र भेजा है। हालांकि ये काम कब स्थानांतरित किए जाएंगे ये तय नहीं है, लेकिन ग्रामीण विकास विभाग के पत्र के बाद अधिकारियों का मानना है कि जल्द बीपीआरओ जिम्मेदारी सौंप दी जाएगी। नीतीश सरकार का बिहार के विद्यार्थियों को बड़ा तोहफा, अब बीएड, आईटीआई, डिप्लोमा और एमटेक करने वालों को स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड से मिलेगा लाखों रुपए। बिहार स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड योजना के अंदर दो वर्षीय एमटेक के लिए ढाई लाख तो पॉलिटेक्निक करने वाले विद्यार्थियों को अधिकतम तीन लाख तक अब लोन मिलेगा। इसका आदेश शिक्षा विभाग ने शुक्रवार को जारी कर दिया है। साथ ही बिहार राज्य शिक्षा वित्त निगम लिमिटेड को भी इस संबंध में पत्र भेजकर सूचित किया गया है। कुल दस नए कोर्स को इस योजना में शामिल करते हुए उनके लोन की अधिकतम सीमा तय की गई है। इसमें उक्त दोनों के अलावा एमटेक इंटीग्रेटेड पाँच वर्षीय, BTech bachelor in fashion technology चार वर्षीय, मास्टर इन फैशन टेक्नोलॉजी चार वर्षीय, जीएनएम और बीएसएससी नर्सिंग के लिए चार लाख रुपए की अधिकतम सीमा तय की गई है। वहीं बीएड के लिए दो दशमलव नौ लाख रुपए का और आईटीआई डिप्लोमा के लिए दो लाख रुपए लोन मिलेगा। यह आदेश तत्काल प्रभाव से लागू कर दिया गया है। इन पाठ्यक्रमों के लिए लोन के लिए भी विद्यार्थी आवेदन दे सकते हैं। पटना में रिकॉर्ड एक लाख बासठ हजार परिवारों की हुई गणना।
पटना जिले में जातीय गणना का काम तेजी से किया जा रहा है। शुक्रवार को रिकॉर्ड एक लाख बासठ हजार चार सौ बत्तीस परिवारों की गणना की गई। पटना जिले में अब मात्र एक लाख नौ हजार पाँच सौ तिहत्तर परिवार शेष रह गए हैं, जिनकी गणना बाकी है। अधिकारियों के माने तो शनिवार को गणना का काम पूरा हो गया है, क्योंकि इस कार्य को प्राथमिकता के तौर पर कराया जा रहा है। पटना जिले में तेरह लाख उनहत्तर हजार परिवार है, इसमें से अब तक बारह लाख उनसठ हजार चार सौ सत्ताईस परिवारों की गणना हो चुकी है। अब केवल एक लाख नौ हजार पाँच सौ तिहत्तर परिवार ऐसे बचे हैं जिनकी गणना होनी है। अधिकारियों का कहना है कि गणना का काम पूरा होने के बाद एक बार इसकी विस्तृत समीक्षा की जाएगी ताकि कोई परिवार छूटे नहीं। पटना जिले में गणना से संबंधित शिकायतों के लिए जिला सांख्यिकी पदाधिकारी के कार्यालय में कंट्रोल रूम भी स्थापित किया गया है। पटना जिले में गणना के लिए कुल 45 चार्ज बनाए गए हैं। इसमें बारह हजार से अधिक कर्मचारियों को लगाया गया है। बिहार के नौ जिलों में निन्यानवे प्रतिशत कम बारिश, अब किसानों को कम अवधि वाला धान लगाने की सलाह, सात जिलों में भारी बारिश का अलर्ट। बिहार में मानसून तो एक्टिव है, लेकिन झमाझम बारिश अभी भी कई जिलों में देखने को नहीं मिल रही है। प्रदेश के नौ जिले ऐसे हैं जहां अब तक निन्यानवे प्रतिशत कम बारिश हुई है। किसानों को कम अवधि वाला धान लगाने की सलाह दी गई है। अब तक नौ जिले जैसे बेगूसराय, गोपालगंज, पश्चिम चंपारण, मुजफ्फरपुर, सारण, सहरसा, पूर्वी चंपारण, शिवहर और सीतामढ़ी में निन्यानवे प्रतिशत तक कम बारिश हुई। इस मानसून में भागलपुर, औरंगाबाद, अररिया, गया, कैमूर, अरवल, रोहतास, सिवान, कटिहार, जहानाबाद, नवादा, सुपौल, भोजपुर, बांका, जमुई, लखीसराय, शेखपुरा, मधेपुरा, दरभंगा, पूर्णिया, खगड़िया, वैशाली, मधुबनी, पटना, मुंगेर, नालंदा और समस्तीपुर में अंठावन प्रतिशत तक कम बारिश हुई है। लैंड फॉर जॉब घोटाला, दिल्ली के राउज एवेन्यू कोर्ट में 22 अगस्त को होगी सुनवाई। लालू राबड़ी समेत परिवार के इन लोगों पर दर्ज है चार्जशीट। इस वक्त की बड़ी खबर राजधानी दिल्ली से निकलकर सामने आ रही है, जहां लैंड फॉर जॉब के मामले में लालू परिवार के खिलाफ जो मुकदमा दर्ज किया गया उसकी सुनवाई अब 22 अगस्त को की जाएगी। इस मामले की सुनवाई रा, राउज एवेन्यू कोर्ट दिल्ली में की जाएगी। इस मामले में लालू, राबड़ी, मीसा भारती समेत कुल 16 लोगों पर चार्जशीट दाखिल किया गया है। लालू पर आरोप है कि उन्होंने अपने पत्नी और बेटी के नाम पर लोगों को नौकरी देने के बदले उनसे उनका जमीन लिया था। इस मामले की जांच 2021 में शुरू की गई थी। मालूम हो कि नौकरी के बदले जमीन घोटाला मामले में सोमवार को राउज एवेन्यू कोर्ट में सुनवाई करते हुए दोनों पक्षों की दलीलें सुनने के बाद मामले की सुनवाई के लिए अगली सुनवाई तक टाल दिया गया। अब इस मामले की सुनवाई अगस्त 22 को होगी। इस दिन आरोप तय होंगे पर बहस होगी। सीबीआई के तरफ से कहा गया है कि इस मामले में दो ऐसे अहम गवाह है जिसके बारे में नाम की जानकारी नहीं दी जा सकती है। अगर उनके नाम का खुलासा किया जाएगा तो फिर खतरा हो सकता है, लिहाजा अभी उनका नाम का खुलासा नहीं किया जाएगा।
सहारा में फंसे लोगों के खाते में आने लगे पैसे। सहारा निवेशकों का वर्षों का इंतजार अब खत्म हो गया। केंद्रीय सहकारिता मंत्री अमित शाह ने आज 112 लोगों के खाते में दस हजार रुपए की पहली किस्त ट्रांसफर की। अमित शाह ने इस मौके पर कहा कि क्लेम पोर्टल पर 18 लाख लोगों ने रजिस्ट्रेशन किया है। दरअसल सरकार पहले निवेशकों को 5000 करोड़ रुपया लौटा रही है। केंद्रीय सहकारिता मंत्री ने 18 जुलाई को पोर्टल लॉन्च करते हुए कहा था कि 1 करोड़ निवेशकों को पैसा लौटाया जाएगा। तब केंद्रीय मंत्री ने कहा था कि आवेदन के 45 दिन के अंदर निवेशकों के खाते में पैसा ट्रांसफर कर दिया जाएगा। बिग बॉस ओटीटी टू में मनीषा रानी के समर्थन में सड़क पर उतरे मुंगेर के लोग, जीत के लिए मांगे वोट। मुंगेर की बिटिया मनीषा रानी इन दिनों टीवी पर प्रचलित शो बिग बॉस के ओटीटी सीजन दो में बेहतर प्रदर्शन कर रही है। अपनी बिंदास बिहारी स्टाइल में सभी के बीच उनकी अलग ही पहचान है। इस बीच अब मनीषा के पक्ष में वोट करने की अपील करने के लिए शहरवासी गुरुवार को सड़क पर दिखे। पैदल और वाहन से बच्चे, महिलाएं, युवा मनीषा के पक्ष में वोट मांगते दिखे। सन्नी चंद्रवंशी की देखरेख में शादीपुर स्थित मनीषा रानी के निवास स्थान से वोट मांगने के लिए सभी निकले। राजेंद्र चौक, गांधी चौक, पूरब सराय स्टेशन रोड होते हुए पूरे शहर का भ्रमण किया। मनीषा के समर्थन में सभी ने वोट मांगे और पंपलेट का वितरण किया। मनीषा रानी मुंगेर शहर के शादीपुर की रहने वाली है। पिता मनोज कुमार चंडी कुरियर का काम करते हैं। माता अभी बेटी के साथ मुंबई में है। मनीषा चार भाई बहनों में तीसरे नंबर की है। नवादा में 6 अगस्त को जीतनराम मांझी भरेंगे हुंकार, लोकसभा चुनाव की बड़ी तैयारी। बिहार के नवादा में 6 अगस्त को पूर्व मुख्यमंत्री जीतनराम मांझी हुंकार भरेंगे। जिले के गांधी इंटर स्कूल में मांझी का कार्यक्रम का आयोजन किया जाएगा। इसी को लेकर नवादा के सर्किट हाउस में हम पार्टी के प्रवक्ता श्याम सुंदर शर्मा और नेता लव कुमार सिंह की देखरेख में प्रेस वार्ता कर आयोजन किया गया है। बता दें कि कार्यक्रम की जानकारी देते हुए नवादा के प्रवक्ता ने कहा कि जीतनराम मांझी 6 अगस्त को गांधी इंटर कॉलेज पहुंचकर गरीब जनसभा को संबोधित करेंगे। उन्होंने कहा कि बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार मांझी समाज के अस्तित्व को खत्म करना चाहते थे, जिसके कारण ही हमारे नेता ने नीतीश कुमार को ठुकरा कर भारतीय जनता पार्टी के साथ विकास की रफ्तार को बढ़ाने के लिए साथ चल गए। उन्होंने कहा कि नवादा में विकास यात्रा का शुरुआत जीतनराम मांझी मगध के क्षेत्र नवादा से करने जा रहे हैं। बता दें कि नवादा में हम प्रवक्ता श्याम सुंदर शरण, हम के नेता लव कुमार, अभिषेक सिंह व जिला अध्यक्ष इन लोगों के द्वारा बिहार की पूर्व सीएम जीतनराम मांझी की गरीब जनसभा को सफल बनाने के लिए गांव-गांव जाकर सभा में आने के लिए लोगों को से अपील कर रहे हैं।
28 सितंबर से 14 अक्टूबर तक चलेगा पितृपक्ष मेला, डीएम ने बैठक कर तैयारियों का लिया जायजा। गया में पितृपक्ष मेला 28 सितंबर से शुरू होगा। इसकी तैयारियों को लेकर डॉक्टर त्यागराजन एसएम ने समाहरणालय सभागार में संबंधित पदाधिकारी एवं पंडा समाज के पुरोहितों के साथ समीक्षा बैठक की। इस वर्ष गया में पितृपक्ष मेला 28 सितंबर से शुरू होकर 14 अक्टूबर तक चलेगा। इस दौरान 15 दिनों में लाखों तीर्थयात्री तर्पण करने गया पहुंचेंगे। राहुल गांधी से मुलाकात के बाद तेजस्वी पटना पहुंचे, कहा ये न्याय की जीत है, जो लड़ेगा वही आखिरकार जीतेगा। दिल्ली में कांग्रेस नेता राहुल गांधी से मुलाकात के बाद डेप्यूटी सीएम तेजस्वी यादव पिता लालू प्रसाद यादव के साथ शनिवार को पटना लौट आए हैं। एयरपोर्ट पर केंद्र सरकार को निशाना पर साधते हुए कहा कि विपक्ष को परेशान किया जा रहा है। सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर तेजस्वी ने कहा कि राहुल गांधी पर आए कोर्ट के फैसले स्वागत योग्य है, जो लड़ेगा वही तो जीतेगा, ये न्याय की जीत है। उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव के पटना आने के बाद मंत्रिमंडल विस्तार की उम्मीद बढ़ गई है। दिल्ली से लौटने के बाद कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष अखिलेश प्रसाद सिंह ने कहा था कि तेजस्वी यादव पटना लौटेंगे तो मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से इस मुद्दे पर बात करेंगे, फिर मंत्रिमंडल का विस्तार होगा। बता दें कि कांग्रेस दो और मंत्री पद चाहती है। पहली बार हुआ ऐसा, भारत की बिटिया ने विश्व तीरंदाजी चैंपियनशिप में देश को दिलाया पहला गोल्ड। विश्व तीरंदाजी चैंपियनशिप 2023 में भारत की बेटियों ने बड़ी कामयाबी हासिल की है। तीरंदाजी के कंपाउंड इवेंट में भारतीय तीरंदाज बेटियों ने देश का झंडा फहराया। परनीत कौर, अदिति गोपीचंद स्वामी और ज्योति सुरेशा वेन्नम की महिला की टीम ने बर्लिन में फाइनल में शीर्ष वरीयता प्राप्त मैक्सिको को 235 से दो सौ उनतीस को हरा दिया। इस तरह भारत ने विश्व तीरंदाजी चैंपियनशिप में पहला गोल्ड पदक जीतकर इतिहास रच दिया।